ये स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक एक प्ले है Arms and the Man by G B Shaw. तो इस प्ले के हम सारे पॉइंट्स को बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल के ऑलरेडी सब्सक्राइबर हैं तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि मेरी वीडियो में आपको कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखने को मिलता है और मेरी वीडियो में कोई भी पॉइंट मिस नहीं होता। हर चीज़ को मैंने बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया होता है। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बगैर हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। Title Arms and the Man. Arms का मतलब बाजू नहीं है, आपका बॉडी पार्ट नहीं है, Arms का मतलब है वेपन्स, ठीक है। और ये टाइटल कहाँ से लिया गया इसको हम थोड़ा बाद में देखते हैं। प्ले राइट हैं G B Shaw. G B Shaw Irish playwright, critic और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे। इन्होंने मोर देन 60 प्लेज लिखे। 1856 में पैदा हुए, 1950 में इनकी डेथ हुई और 1925 में इन्हें नोबेल प्राइज मिला। ये प्ले इन्होंने कब लिखा? 1893 एंड 1894 में। Where written? Ireland, England. Published in 1898 as a part of Shaw's Plays Pleasant volume. Shaw ने 1898 में प्लेज प्लेजेंट एंड अनप्लेजेंट के नाम से अपने कुछ प्लेज पब्लिश करवाए थे और इस प्ले को उन्होंने प्लेजेंट प्लेस की कैटेगरी में रखा था। Date premiere 21 April 1894। Place premiere Avenue Theatre. तो इस प्ले को पहले स्टेज पे दिखाया गया और बाद में ये पब्लिश हुआ। Subject love and war. Literary period end of romanticism, beginning of modernism. 1890 से लेके 1900 तक का जो टाइम पीरियड था इसको डिफरेंट नेम्स दिए जाते हैं क्योंकि ये वो टाइम था जब ट्रेंड्स चेंज हो रहे थे, बहुत तेज़ी से बदल रहे थे। इसको ट्रांजिशनल पीरियड भी कहा जाता है, गे नाइन्टीज़ भी कहा जाता है और नॉटी नाइन्टीज़ भी कहा जाता है। Genre comedy, farce, satire. Comedy और सटायर का तो आपको पता ही होगा, लेकिन फार्स क्या है? फार्स एक ऐसा प्ले है जिसमें हर चीज़ को बहुत एग्जैजरेट करके दिखाया जाता है, मतलब हर चीज़ को बढ़ा चढ़ा कर बताया जाता है। इसमें इम्पॉसिबल और इम्प्रोबेबल किस्म की सिचुएशंस होती हैं और जो कैरेक्टर्स होते हैं वो भी अनरियलिस्टिक होते हैं, एग्जैजरेटेड होते हैं, एब्जर्ड सिचुएशंस और ह्यूमर होता है इसमें, ठीक है। अब सेटिंग देखें, Bulgaria. Title significance. The title of the play Arms and the Man comes from the opening words of Virgil's Latin epic poem the Aeneid. Arma virumque cano, ये लैटिन में लिखी हुई है ये line. Of arms and the man I sing, ये इसका मीनिंग है। यहाँ से जी बी शॉ ने ये टाइटल लिया है। The title is used ironically by the playwright G B Shaw to highlight his theme that war should not be romanticised. Virgil ने इस लाइन को अपनी पोएम में डिफरेंट सेंस में यूज़ किया था, उसका पर्पस कुछ और था, जीबी शॉ का पर्पस कुछ और है, ये लोगों को क्रिटिसाइज़ करना चाह रहे हैं, ये उन लोगों को कंडेम कर रहे हैं, यानी इसको आयरॉनिक वे में यूज़ किया है। वो सब लोग जो वॉर के बारे में बड़े रोमांटिक आइडियाज़ रखते हैं, वॉर को आइडियलाइज करते हैं।
बिल्कुल।
उसी तरह जैसे फेयरवेल टू Arms में अर्नेस्ट हेमिंगवे ने वॉर के बारे में आइडियलिस्टिक व्यूज़ रखने वालों को क्रिटिसाइज़ किया है। The title explores the disillusionment of soldiers for war. तो टाइटल हमें ये बताता है कि सोल्जर्स के वॉर के बालिस्टिक नोशंस नहीं हैं, आइडियलिस्टिक या रोमांटिक आइडियाज़ नहीं हैं, बहुत रियलिस्टिक व्यूज़ हैं। तो इसको स्टोरी में से डिस्कस किया है जीबी शॉ ने, ये हम समरी में देखते हैं। अब हम इस प्ले की इंपॉर्टेंट थीम्स देख लेते हैं। तो पहली सबसे इंपॉर्टेंट थीम है डिसइल्यूजनमेंट विद वॉर, फिर है romantic love, social status, idealism versus realism, romanticism of war. अब हम इस प्ले के इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स डिस्कस कर लेते हैं। तो इस प्ले की प्रोटैगनिस्ट एक लड़की है रायना पेटकॉफ, इसकी एज 23 इयर्स है। इसके फादर का नेम है मेजर पेटकॉफ और मदर का नेम है कैथरीन। ये एक रिच बल्गेरियन फैमिली है। रायना की मंगनी हुई हुई है, तो इसके फियांसी का नेम है मेजर सर्जियस। मेजर सर्जियस से बाद में इसकी इंगेजमेंट ख़त्म हो जाती है और फिर इसकी शादी होती है कैप्टन ब्लंचली। अब हम इन कैरेक्टर्स को थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। रायना पेटकॉफ ये प्रोटेगोनिस्ट है, एज 23 इयर्स है, बल्गेरियन वुमेन है। इसकी मंगनी हुई हुई है, जैसे हमारी सोसाइटी में एंगेजमेंट होती है जिसको मंगनी भी बोलते हैं, बेट्रोथ का वर्ड यूज़ करते हैं, उनके यहाँ ये बेट्रोथ होता है। तो इसकी हम सिंपल वर्ड्स में कह सकते हैं एंगेजमेंट हुई हुई थी सर्जियस के साथ। फिर बाद में कैप्टन ब्लंचली इसके साथ मिलता है और ये उसके साथ प्यार करने लग जाती है और फिर बाद में इसकी शादी भी ब्लंचली के साथ ही होती है। मेजर पेटकॉफ रायना के फादर हैं। मेजर से आपको पता चल रहा है कि आर्मी में जॉब करते हैं। कैथरीन इनकी वाइफ है, ये रायना की मदर हैं। ये चाहती हैं कि इनकी बेटी की शादी किसी अच्छे से घर में हो जाए, बड़े अमीर ख़ानदान में हो। मेजर सर्जियस सेरेनोफ ये रायना का फ्योन्सी है, टिपिकल हीरो है, रोमांटिक आइडियल है। वॉर के बारे में इसके आइडियाज़ बिल्कुल अपनी फ्योन्सी की तरह के हैं। रायना और सर्जियस दोनों वॉर के बारे में बड़े आइडियलिस्टिक व्यूज़ रखते हैं। मेजर सर्जियस टॉल, हैंडसम और बड़ा वेल्दी इंसान है। ये बड़ा फ्लर्टियस आदमी है। इसकी इंगेजमेंट तो रायना के साथ है, लेकिन रायना की यानी पेटकॉफ फैमिली की एक मेड सर्वेंट है जिसका नाम है लोका, ये उसके साथ भी चुपके चुपके अफेयर चला रहा है और फिर इस प्ले के एंड में इसकी शादी भी लोका के साथ ही होती है। कैप्टन ब्लंचली ये स्वीडिश मर्सनरी है। अब ये मर्सनरी कौन होते हैं? ये ऐसे लोग होते हैं जो उस वॉर का, उस कंट्री का पार्ट नहीं होते, लेकिन फिर भी ये उस वॉर में पार्टिसिपेट करते हैं, उस वॉर में हिस्सा लेते हैं। जैसे इस प्ले में बल्गेरिया और सर्बिया इन दोनों के दरमियान में वॉर चल रही थी, लेकिन ये कैप्टन ब्लंचली स्वीडिश था, इसका वॉर से कोई लेना देना नहीं था, लेकिन फिर भी ये बल्गेरिया के अगेंस्ट सर्बिया की फेवर में लड़ रहा था।
इसके वॉर के बारे में बड़े रियलिस्टिक व्यूज़ थे, तो इसको हम कह सकते हैं कि ये जीबी शॉ का माउथ पीस है। रायना इसे चॉकलेट क्रीम सोल्जर भी कहती है क्योंकि ये अपनी पॉकेट में वेपन्स रखने की बजाय चॉकलेट्स और कैंडीज रखता है। लास्ट कैरेक्टर है लोका। ये फैमिली की सर्वेंट है, मेड है, बहुत खूबसूरत है और फैमिली के साथ कुछ ज़्यादा सिंसियर नज़र नहीं आती हमें। इसकी इंगेजमेंट हुई हुई है निकोला के साथ। निकोला मेल सर्वेंट्स का हेड है। बाद में ये निकोला के साथ अपनी इंगेजमेंट ख़त्म कर देती है और सर्जियस के साथ शादी करती है। अब यहाँ पे जीबी शॉ ने एक और चीज़ हमें दिखाई है कि हमारी सोसाइटी में जो क्लास स्ट्रगल नज़र आती है, हम देखते हैं कि अमीर गरीब के साथ शादी नहीं करता और गरीब अमीर के साथ शादी नहीं कर सकता। तो यहाँ पे ये एक चीज़ जो है वो ट्रेडिशन से हट के हुई है कि सर्जियस एक बहुत अमीर आदमी है और वो शादी करता है एक मेड के साथ। अब हम इस प्ले की समरी स्टार्ट करते हैं। तो स्टोरी स्टार्ट होती है एक बल्गेरियन फैमिली के घर में। टाइम पीरियड है 1885 का और ये वो टाइम था जब बल्गेरिया और सर्बिया के दरमियान जंग चल रही थी। ये जंग स्टार्ट हुई 14 नवंबर 1885 और एंड हुई थी 28 नवंबर 1885। रायना पेटकॉफ और उसकी मदर कैथरीन, इन दोनों को न्यूज़ मिलती है कि रायना के फ्योन्सी सर्जियस ने जंग जीत ली है। बल्गेरिया की तरफ से जो ग्रुप जंग लड़ रहा था और जिस ग्रुप को विक्ट्री मिली उस ग्रुप को लीड करने वाला सर्जियस था। तो इस वजह से ये दोनों बहुत हैप्पी बैठी हैं, दोनों माँ बेटियां बहुत खुश बैठी हैं। अब उसी टाइम पे लोका जो कि इनकी मेड सर्वेंट है, ये आती है और कहती है कि अपनी अपनी विंडोज़ बंद कर लें क्योंकि इस टाइम पे जो सर्बियन आर्मी है वो यहाँ से भाग रही है और उनको बल्गेरियन आर्मी पकड़ रही है। अब उस रात को फायरिंग स्टार्ट हो जाती है। रायना अपनी विंडो बंद करने लगती है लेकिन उसकी विंडो बंद नहीं होती। उसी टाइम पे एक सोल्जर उसकी बालकनी से चढ़कर ऊपर उसके रूम में एंटर हो जाता है। रायना के रूम में आने वाला ये कैप्टन ब्लंचली है। ये स्विस मर्सेनरी है, सर्बिया के लिए लड़ रहा है। अब बल्गेरियन आर्मी इसे ढूंढ रही है। रायना को उसका डर, उसकी कंडीशन देखकर उस पर तरस आ जाता है, ये उस पर रहम खा लेती है। रायना भी इससे बातें करती है। ये रायना को बताता है कि बल्गेरिया ने ये जो विक्ट्री ली है ये बाय चांस ली है, उनके अंदर कोई भी किसी किस्म की कैपेबिलिटी नहीं है और ये इन्होंने जंग में विक्ट्री सिर्फ इसी वजह से ली है, सर्बिया के पास जो वेपन्स थे वो प्रॉपर तरीके से पूरे वेपन्स नहीं थे। सिर्फ यही वजह बनी कि बल्गेरिया जंग जीत गया और सर्बिया जंग हार गया। इसकी बात सुनकर रायना को गुस्सा आ जाता है क्योंकि जंग में जो विक्ट्री हुई थी वो सर्जियस की वजह से हुई थी, सर्जियस जो कि इसका फ्योन्सी है। तो रायना को उसकी बात पे गुस्सा आता है, उसे बुरा लगता है, ये उसे डांट देती है। अब कुछ टाइम गुजरता है और बल्गेरियन आर्मी आती है। वो कहते हैं कि वो रूम को इंस्पेक्ट करना चाहते हैं, रूम की चेकिंग करना चाहते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि कोई सर्बियन सोल्जर यहाँ पे आके छुपा हुआ है।
रायना ब्लंचली को कर्टन के पीछे छुपा देती है। वो आते हैं, रूम की चेकिंग करते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। अब रायना की जो सर्वेंट है लोका, उसे पता होता है कि रायना के रूम में कोई छुपा हुआ है, लेकिन वो चुप रहती है, वो बताती नहीं है। रायना कैप्टन ब्लंचली को तसल्ली देती है कि तुम मेरे रूम में बिल्कुल सेफ हो, तुम्हें यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, क्योंकि हमारा घर पूरे कंट्री में एक वेल्दीएस्ट फैमिली माना जाता है। उसके बाद रायना नीचे अपनी मदर को लेने चली जाती है। रायना जब अपनी मदर के साथ वापस आती है तो देखती है कि कैप्टन ब्लंचली उसके बेड पर सोया हुआ है। अब ये दोनों उसे सोने देती हैं और वापस चली जाती हैं। उसके बाद सेकंड एक्ट स्टार्ट होता है। टाइम है 1886 और स्प्रिंग का। ये दोनों घर के सर्वेंट्स हैं और लोका कहती है कि वो इस घर के बारे में बहुत से सीक्रेट्स जानती है, लेकिन वो किसी को बताएगी नहीं। उस पर निकोला उसे डांटता भी है और कहता है कि बताना भी मत, मैं भी बहुत से सीक्रेट्स जानता हूँ, लेकिन मैं कभी भी अपने मालिक को ब्लैकमेल नहीं कर सकता। उसके बाद रायना के फादर मेजर पेटकॉफ जंग से वापस आ जाते हैं। मेजर पेटकॉफ फैमिली को बताते हैं कि सर्जियस को किसी किस्म की कोई प्रमोशन नहीं मिलने वाली, क्योंकि उसके पास कोई मिलिट्री कमांड नहीं थी। अब सर्जियस भी आ जाता है। रायना अब तक उसको हीरो ही समझ रही होती है कि उसने जंग में बहुत बड़ा कारनामा किया है और ये हीरो है, लेकिन जो सर्जियस होता है वो उसे असल बात बता देता है कि उसे अब किसी किस्म की प्रमोशन नहीं मिलने वाली, उसका कोई रैंक नहीं बढ़ने वाला, तो इस वजह से अब वो आर्मी को भी छोड़ देगा। उसके बाद बातों बातों में मेजर पेटकॉफ और सर्जियस बताते हैं कि उन्होंने एक बात सुनी है, दो बल्गेरियन वुमेन ने एक स्विस मर्सेनरी को अपने घर में छुपाया था। अब रायना और उसकी मदर फ़ौरन समझ जाती हैं कि ये दो वुमेन कोई और नहीं बल्कि रायना और उसकी मदर हैं। सर्जियस और रायना बातें कर रहे होते हैं। उसके बाद रायना अंदर जाती है ताकि वो सर्जियस का हैट लेके आए। अब उसी टाइम में सर्जियस और लोका आपस में बातें करने लगते हैं। सर्जियस लोका के साथ फ्लर्ट करने लगता है, लेकिन लोका रिजिस्ट करती है। उसे लगता है ये उसका फ़ायदा उठा रहा है, वो सर्वेंट है, उन दोनों का आपस में कोई जोड़ ही नहीं है, तो ये उसका फ़ायदा उठाना चाह रहा है। उसके बाद कैथरीन सर्जियस को बुलाती है और कहती है कि लाइब्रेरी में मेजर पेटकॉफ बैठे हैं और वो सर्जियस को बुला रहे हैं। फिर रायना और कैथरीन दोनों बैठ जाती हैं और दोनों डिस्कस करती हैं कि उनके बारे में सबको पता चल गया है, यानी इन्होंने जिस भी सोल्जर को छुपाया था उसके बारे में सब लोगों को पता चल चुका है। उसी टाइम लोका एंटर होती है और कहती है कि डोर पर कोई स्विस ऑफिसर खड़ा है और वो अंदर आना चाहता है। अभी उसे अंदर बुला लेती हैं। अंदर बुला के क्या देखती हैं कि वो तो कैप्टन ब्लंचली है। अब कैथरीन उसे फ़ौरन से वापस भेजना चाहती है कि उसे कोई और ना देख ले। कैप्टन ब्लंचली वो कोट वापस करने आया है। जिस दिन वो, यानी जिस रात को उसने इनके घर पर स्टे किया था, तो सुबह के टाइम जब वो जाने लगा था वो कोट लेकर गया था और अब वो वही कोट रिटर्न करने आया है।
कैथरीन उसे जल्दी से वापस भेजना चाहती है, लेकिन उसी टाइम मेजर पैटकॉफ की उस पर नज़र पड़ जाती है और वो उसे अंदर बुला लेते हैं, उसके साथ बहुत वार्मली, बहुत अच्छे से मिलते हैं और वो कैप्टन ब्लंचली से कहते हैं कि बल्गेरियन ट्रूप्स की मूवमेंट में वो उनकी हेल्प करे। राइना कैप्टन ब्लंचली को दूर से देख के कहती है, चॉकलेट क्रीम सोल्जर। राइना ने उसे ये नाम इस वजह से दिया था क्योंकि जिस रात को ये राइना के रूम में आया था तो इसने राइना को बताया था कि वॉर कोई अच्छी चीज़ नहीं है और वो लड़ने को पसंद भी नहीं करता। इसी वजह से वो अपने पॉकेट्स में वेपन्स रखने की बजाय कैंडीज रखता है। अभी उसे देख के जल्दी से चॉकलेट क्रीम सोल्जर बोल देती है और फिर बाद में इसे अफसोस होता है कि इसने जल्दी में ऐसे क्यों बोला। फिर दोपहर को राइना और ब्लंचली को अकेले बैठने का मौका मिलता है। राइना ब्लंचली को कहती है कि उसने ब्लंचली के लिए झूठ बोला है, उसे इस बात पर अफसोस हो रहा है। फिर कैप्टन ब्लंचली को एक टेलीग्राम मिलता है जिसमें उन्हें पता चलता है कि उसके फादर की डेथ हो गई है और वो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इनहेरिटेंस छोड़ के गए हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा जायदाद प्रॉपर्टी छोड़ के गए हैं। राइना और ब्लंचली अब वहाँ से चले जाते हैं। सर्जियस और लोका आ जाते हैं। लोका सर्जियस से पूछती है कि क्या तुम मेरे से शादी कर लोगे, मतलब मैं एक सर्वेंट हूँ और तुम एक अपर क्लास से बिलोंग करते हो। सर्जियस कहता है कि हाँ, वो शादी तो कर सकता है, लेकिन अभी उसकी राइना के साथ इंगेजमेंट हुई है तो हो सकता है इस वजह से वो ना कर सके। उस पर लोका उसे टीज करती है और कहती है कि राइना का तो कैप्टन ब्लंचली के साथ अफेयर चल रहा है और ना ही वो तुम्हारे साथ प्यार करती है। लास्ट एक्ट स्टार्ट होता है। राइना को पता चल जाता है कि लोका और सर्जियस में अफेयर चल रहा है, क्योंकि ये सर्जियस को लोका को किस करते हुए देख लेती है। मेजर पैटकॉफ भी अब मान जाते हैं और राइना भी क्लियरली बता देती है कि इसकी अब मंगनी ख़त्म हो चुकी है और ये कैप्टन ब्लंचली के साथ अब शादी करना चाहती है। सर्जियस अनाउंस कर देता है कि वो भी लोका से शादी कर रहा है और लोका का एक्स फियांसी निकोला भी इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेता है। राइना के फादर और मदर दोनों मान जाते हैं क्योंकि कैप्टन ब्लंचली के पास अब एक लार्ज इनहेरिटेंस आ चुकी है। ब्लंचली अब वापस चला जाता है और कहता है कि वो 14 डेज़ में वापस आएगा क्योंकि वो अपने फादर की जितनी भी उन्होंने जायदाद छोड़ी है, जो भी स्टेट छोड़ी है, वो उसकी देखभाल करने के लिए जा रहा है और 14 डेज़ बाद वापस आएगा और उसके बाद उन दोनों की शादी हो जाएगी और यहाँ पे प्ले एंड हो जाता है। ये थी कंप्लीट स्टोरी। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ आई होगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर भी आपने ज़रूर करना है। Thank you for watching.